ब्रेकअप के बाद भी एक्स से मिलती रहीं नटाशा स्टैंकोविच, हार्दिक पांड्या से तलाक के रूमर्स के बीच वायरल हुआ ये वीडियो। इंडियन क्रिकेट टीम के हरफनमौला खिलाड़ी हार्दिक पांड्या और उनकी एक्ट्रेस वाइफ नताशा स्टेंकोविक को लेकर आ रही खबरों से फैंस चिंता में है। उनके बीच सब कुछ ठीक न होने की खबरें तेज हैं। इस बीच नताशा का एक पुराना वीडियो सामने आया है जिसमें वो एक्स बॉयफ्रेंड के साथ नजर आ रही हैं। नताशा का वीडियो वायरल हो रहा है। एक्ट्रेस नताशा स्टेंकोविक और हार्दिक पांड्या का रिलेशन इन दिनों डंवाडोल स्थिति में होने को लेकर चर्चा में है। दोनों के बीच तलाक की खबरें तेज हैं। हार्दिक पांड्या ने अभी तक इस पर कुछ नहीं कहा है। इस बीच नताशा का एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें वह अपने एक्स बॉयफ्रेंड अली गोनी के साथ नजर आ रही हैं। नताशा स्टेंकोविक ने तलाक के रूमर्स पर ऑफिशियली कुछ नहीं कहा है, न ही हार्दिक पांड्या की तरफ से कोई बयान आया है। मगर सोशल मीडिया पर इनके बीच अनबन की खबरें तेज हैं। ऐसा भी दावा किया जा रहा है कि हार्दिक अपनी प्रॉपर्टी का 70 प्रतिशत हिस्सा नताशा को देंगे। इस बात में सच्चाई कितनी है, ये तो नताशा और हार्दिक ही जानते हैं, लेकिन तलाक के रूमर्स के बीच एक्ट्रेस नताशा का एक वीडियो काफी वायरल हो रहा है। नताशा हार्दिक पांड्या को डेट करने से पहले भी रिलेशन में रही हैं। उनका एक रिलेशन जैस्मिन भसीन के बॉयफ्रेंड अली गोनी के साथ रहा है। दोनों लंबे समय तक एक दूसरे को डेट करते रहे। अली और नताशा ने नच बलिए नाइन में भी पार्टिसिपेट किया था। तब अहमद खान ने इनके ब्रेकअप पर सवाल किया था। इसका जो जवाब अली गोनी ने दिया वो अब सुर्खियों में है।
पाँच साल के बाद आप लोग का ब्रेकअप हुआ था कि पाँच साल ब्रेकअप हो के हो गया?
अहमद ने सवाल किया
नहीं नहीं ब्रेकअप हुए चार साल हो गए।
चार साल हो
हाँ।
चार साल?
अभी तक याद भी नहीं ऐसे चार या पाँच ऐसे।
नहीं वो मिलते रहते हैं ना बीच में तो फिर हम भूल जाते हैं।
दो दो बार रिलेशनशिप में थे।
पाँच साल में चार साल ब्रेकअप हुआ दो बार रिलेशन में और मिलते रहते थे।
चार साल और मिलते रहते तब भूल जाते कि ब्रेकअप हुआ है।
अभी मैं भी।
था। बता दें कि नच बलिए नाइन 2019 में शुरू हुआ था। 2018 में नताशा के हार्दिक को डेट करने की खबरें आने लगी थीं।